Hello friends, welcome to our YouTube channel Gaurav's live classes. So आज का हमारा एमसीक्यू काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डिफ्रेंसिएशन पे ये एमसीक्यू बेस्ड है, बट ये एमसीक्यू आपके CBSE 2022 में जो आपका टर्म फर्स्ट होगा उसमें आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। सो, इस एमसीक्यू को अगर आप एक बार खुद से ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो पॉज करके आप ट्राई कर सकते हैं, अदरवाइज मैं इसका सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाऊंगा। तो चलिए फिर इसके सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन आपके सामने डिस्कस कर दूं। सो हमको तीन फंक्शन दिए हुए हैं, f x, g x and h x. F x equal to root x square plus one, x square plus one दोनों रूट के अंदर है। जी एक्स इक्वल टू दिया हुआ है हमको x plus one upon x minus one, और सिमिलरली जो एच एक्स हमारा है वो दिया हुआ है हमको टू एक्स माइनस थ्री। हमें क्या निकालना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, हमें निकालना है f dash of h x, sorry f dash of h dash x of g dash x. ध्यान से देखिए, हमें डैश को भूलना नहीं है, ऊपर डैश लिखा हुआ है, डैश मतलब डिफ्रेंसिएशन। कई सारे स्टूडेंट हमारा f of g of h x निकाल के रख देंगे, ठीक है, और उधर पे वो आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा, आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें f dash of h dash of g dash x निकालना है, जबकि आपने जो निकाला हुआ है वो है f of h of g x. तो इस बात को नोट कीजिएगा कि जो आपका क्वेश्चन आएगा, ऐसा क्वेश्चन तो वैसे आएगा भी नहीं, क्योंकि डिफ्रेंसिएशन पे जो भी होगा क्वेश्चन आएगा। सो डिफ्रेंसिएशन करना जरूरी है, और ऊपर जो आपका डैश का साइन है आपको उसको भूलना नहीं है, पहली चीज। तो चलिए इसके सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं। सो सॉल्यूशन करने के लिए सबसे पहले हमें f dash x, g dash x और एच डैश एक्स निकालना होगा, क्योंकि क्वेश्चन में हमें एफ डैश और एच डैश और जी डैश निकालने का हिंट दिया हुआ है। सो देखिए, हमको पहले एफ एक्स दिया हुआ है, f x equal to root x square plus one. So it implies that f dash x equal to कितना हो जाएगा बताइए, f dash x equal to, देखिए रूट एक्स, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन टू रूट, और एक्स की जगह में लिख लेते हैं हम एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब एक्स स्क्वायर का भी डिफरेंशिएशन होगा जो कि कितना होगा two x plus one, one का differentiation zero, so two x. So ये हो जाएगा आपका टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, x upon root x square plus one. So ये हमारा निकला एफ एक्स। सो सिमिलरली अब हम जी एक्स निकालेंगे। जी एक्स इक्वल टू, देखिए हमें जी एक्स इक्वल टू दिया हुआ है x plus one upon x minus one, x plus one upon x minus one. So हम यहाँ पर f x upon g x वाला फॉर्मूला लगा के, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर वाला फॉर्मूला लगा के इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे। अगर आपको ये फॉर्मूला नहीं आता है तो एक बार आप इस फॉर्मूले को सीख लीजिए, क्योंकि ये फॉर्मूला आना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैं समझता हूँ कि अगर आप डिफ्रेंसिएशन के इस लेवल के क्वेश्चंस को कर रहे हैं तो आपका बेसिक डिफ्रेंसिएशन पे एक अच्छा खासा कमांड होगा। सो देखिए, ये सिंपल सा डिफ्रेंसिएशन है, तो denominator x minus one into d by d x of numerator, बोले तो x प्लस वन का differentiation one minus numerator x plus one into d by d x of denominator, बोले तो x का डिफ्रेंसिएशन वन माइनस वन का डिफ्रेंसिएशन जीरो, तो one minus zero equal to one upon denominator का स्क्वायर, बोले तो x माइनस वन का स्क्वायर। अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो ये आपका बन जाएगा x minus one minus x minus one upon x minus one का स्क्वायर। सो माइनस एक्स से प्लस एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका minus two upon x minus one का स्क्वायर। सिमिलरली हम एच एक्स को भी डिफ्रेंशिएट करेंगे और एच एक्स की वैल्यू हमें दी हुई है h x equal to two x minus three. So यहाँ पर it implies that h dash x कितना हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री, तो इसका डिफ्रेंसिएशन टू हो जाएगा, टू एक्स, ठीक है, टू बाहर आ जाएगा, एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन माइनस थ्री का डिफ्रेंसिएशन जीरो, तो एच डैश एक्स हमारा टू आ गया। तो सबसे पहले हमने बेसिक चीज़ें कर ली, हमने f dash x, g dash x and h dash x निकाल लिया है। तो अब हमें क्या निकालना है, ध्यान से देखिए, हमें निकालना है f dash of h dash. देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, एफ जी एच हमें ऐसे करके याद रहता है, जबकि कंफ्यूज करने के लिए उसने बीच में एच को डाल दिया है, जबकि जो हमारा जर्नल ट्रेंड होता है हम एफ जी एच करके याद करते हैं। तो क्वेश्चन को देखना जरूरी है क्योंकि वहां पर हड़बड़ी होती है, ठीक है, काफ़ी कम टाइम आपको मिलता है, तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, काफ़ी कूल रह के आपको इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन को करना है। तो हमें निकालना है f dash of h dash of g dash x, यही हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम जी डैश एक्स निकालेंगे, देन हम ये निकालेंगे एंड लास्ट में हम ये निकालेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है, g dash x, then h dash g dash x and after all हम निकालेंगे f dash h dash g dash x. तो सबसे पहले जी डैश एक्स बराबर कितना है, जी डैश एक्स, ये तो मैंने पहले ही निकाला हुआ है, जो कि मेरा कितना आया था x upon sorry minus two upon x minus one का whole up square, x minus one का होल स्क्वायर, यही आया हुआ था मेरा। तो देखिए, सो यहाँ पर कुछ गड़बड़ी, सो यहाँ पर एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है और वो मिस्टेक अब आपके लिए क्वेश्चन है। मिस्टेक क्या हुई है कि जो हमारा क्वेश्चन था ओरिजिनल क्वेश्चन, उसमें जी एक्स की वैल्यू दी हुई है x plus one upon x square plus one, और मैंने जल्दबाजी में आपका जी एक्स उतार लिया है x plus one upon x minus one. तो यहाँ पर ये दिक्कत हो गई है। अब आपको क्या करना है कि जो आपका ये क्वेश्चन होगा जिसमें कि आपका एफ एक्स आपका ये रहेगा, जी एक्स आपका ये नया वाला रहेगा और एच एक्स आपका ये रहेगा, इसको आपको खुद से ट्राई करना है। जो कि मैं यहाँ पर आपको सॉल्यूशन दूंगा वो आपके जो ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं इनसे मैच नहीं करेगा क्योंकि मैंने क्वेश्चन ही गलत उतार लिया है। बट जब आप सॉल्यूशन करेंगे और आप जी एक्स की ये वाली वैल्यू रखेंगे तो आपका जो सॉल्यूशन होगा यहाँ पर मैच करेगा। तो चलिए फिर ये आपका होमवर्क रहा, आपको इस क्वेश्चन को देखने के बाद इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई करना है और इसका जो आंसर है वो मेरे को कमेंट करना है। जिसका भी कमेंट सही होगा मैं उसका कमेंट पिन कर दूंगा। बट ध्यान दीजिएगा आंसर इन चारों ऑप्शन में से एक है, ऐसा नहीं कि आपका आंसर कोई अलग आ रहा हो और आप कहें कि क्वेश्चन गलत है। तो क्वेश्चन गलत नहीं है, आंसर सेम है, क्वेश्चन भी सही है, बस यहाँ पर मैंने जी एक्स की वैल्यू गलती से दूसरी लिख ली है। तो देखिए मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं कराने वाला था उसकी जी एक्स की वैल्यू मैंने यहाँ पर लिख ली है। तो देखिए, तो अब हम ऐसे ही प्रोसीड करते हैं। तो देखिए, तो g dash x equal to मेरा है ये। तो अब हमें क्या निकालना है, तो सबसे पहले हमको जी डैश एक्स निकालना था जो कि हमने निकाल लिया है। अब हमें निकालना है h dash of g dash x. इसका मतलब क्या है, हमें ये निकालना है क्या होगा, ये कैसे निकालेंगे। देखिए हमारे पास एच डैश एक्स बराबर कितना है बताइए, h dash x equal to, h dash x equal to है हमारे पास टू। तो इसका मतलब अगर हम h dash g dash x निकालें, इसका मतलब क्या है, देखिए कंपेयर करके देखिए, एच डैश नीचे भी है, एच डैश ऊपर भी है, ब्रैकेट ऊपर भी है, ब्रैकेट नीचे भी है, जस्ट अंतर यह है ऊपर एक्स है नीचे जी डैश एक्स है। तो हम बोलेंगे replace, replace x by g dash x, बोले तो एक्स की जगह में हम जी डैश एक्स रख लेंगे। तो देखिए क्या यहाँ पर कोई एक्स वाली टर्म है? नहीं। तो इसका मतलब आप यहाँ पर अगर एक्स वाली टर्म है ही नहीं तो यहाँ पर आप कुछ भी रख लीजिए, चाहे आप इन्फिनिटी रखिए, दस रखिए, एक्स स्क्वायर रखिए, कोई पॉलिनोमियल रखिए, कोई ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू रखिए, आपकी ये वैल्यू चेंज नहीं होने वाली है क्योंकि ये कांस्टेंट वैल्यू है। तो आपका एच डैश ऑफ एक्स की जगह में आप जी डैश एक्स रख लीजिए तो ये वैल्यू आपकी कितनी रहेगी, टू ही रहेगी। आई बात समझ में? तो अब हमने ये निकाल दिया। अब हमें लास्ट में क्या निकालना है, f dash of h dash of g dash x. तो हमें निकालना है f dash of h dash of g dash x.
तो देखिए इसको निकालने के लिए इतना हमने निकाल लिया है और एफ एक्स की वैल्यू मुझे, सॉरी एफ डैश एक्स की वैल्यू मुझे पता है जो कि हमारी आई थी ऊपर सॉल्व करके x upon upon root x square plus one, यही मेरी एक्स की वैल्यू आई हुई थी। तो देखिए तो इस केस में हमें देखिए सेम दोनों इक्वेशन को आप कंपेयर कीजिए, एफ डैश इधर भी है, एफ डैश इधर भी है, बशर्ते यहाँ पर अंतर क्या है, यहाँ पर जस्ट एक्स है और यहाँ पर आपका h dash of g dash of x है। सो अगर हमें ये वैल्यू निकालनी है तो हम क्या लिखेंगे, रिप्लेस एक्स बाई एक्स को किससे रिप्लेस कर देंगे, h dash of g dash x, हम इससे रिप्लेस कर देंगे। तो क्या हो जाएगा बताइए फिर, एफ डैश ऑफ एक्स की जगह में क्या लिख लीजिए, h dash of g dash x. देखिए हमारा ओरिजिनल क्वेश्चन बन गया जो कि हमको निकालना था, इक्वल टू कितना हो जाएगा बताइए, बोले तो x की जगह में इसकी वैल्यू रख लेंगे और इसकी वैल्यू सॉल्व करके कितनी आई हुई थी, टू आई हुई थी, तो बोले तो टू रख लेंगे। तो देखिए कितना हो जाएगा, एफ डैश इसकी जगह में टू रख लीजिए, सो इक्वल टू देखिए एफ डैश एक्स बराबर ये है तो एफ डैश टू बराबर बोले तो एक्स की जगह में टू रख लीजिए, तो two upon root two square plus one, देखिए इसका आंसर भी वही आया किस्मत से, तो two upon root five. So यहाँ पर हमारी किस्मत चल गई और हमारा आंसर सेम आ गया, बट जो आप क्वेश्चन करेंगे उसमें भी इनमें से कोई एक आंसर आएगा, वो आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर तो काफ़ी अच्छा हमारी किस्मत ने साथ दिया, हमारा जो ऑप्शन नंबर फोर है वो हमारा करेक्ट होगा। अब यहाँ पर एक सवाल और उठता है, ध्यान से देखिए, अगर हमें इधर पे h dash of g dash x ना निकाल के g dash of h dash x निकालना होता, ऐसा भी तो हो सकता था, तो क्या होता, तब थोड़ा सा इक्वेशन और कंफ्यूज कंफ्यूजिंग हो जाती। देखिए हमें निकालना था मान लीजिए g dash of h dash x, अब हमें कॉन्सेप्ट सीखने हैं, अगर मान लें हमें ये निकालना होता तो हमें क्या करना पड़ता बताइए। तो इक्वल टू देखिए हमारे पास एच डैश एक्स की वैल्यू कितनी है, h dash x, h dash x की वैल्यू हमारे पास है, ध्यान से देखिएगा, एच डैश एक्स की वैल्यू है हमारे पास टू। तो हमें क्या करना है, देखिए हमें निकालना है g dash h dash x, और जी डैश एक्स की वैल्यू कितनी है, देखिए ऊपर जी डैश एक्स की वैल्यू हमारी दी हुई है minus two upon x minus one का स्क्वायर। तो देखिए रिप्लेस, रिप्लेस एक्स बाई, बोले तो इस इक्वेशन में equation one, in equation one, in equation one replace x by x को किससे रिप्लेस कर दीजिए, इससे रिप्लेस कर दीजिए, बोले तो एच डैश एक्स, और एच डैश एक्स की वैल्यू कितनी है, टू, सिंपल। तो देखिए जी डैश ऑफ एक्स की जगह में लिख लीजिए एच डैश एक्स, equal to minus two upon, देखिए x की जगह में h डैश एक्स रखना था और h डैश एक्स की वैल्यू है टू, तो टू माइनस वन का स्क्वायर, सो ये बन जाएगा आपका माइनस टू। और मान लीजिए अगर आपको f dash of g dash of h dash x निकालना हो, मान लीजिए आपको ये निकालना हो, तो इसका मतलब इतना आप निकाल चुके हैं, देखिए इतना आप निकाल चुके हैं, पेन हैंग हो रही है, दो मिनट रुक जाइएगा। देखिए इतना आप निकाल चुके हैं, इसकी वैल्यू आई है आपकी माइनस टू आई है, और एफ डैश एक्स इसकी वैल्यू मैंने ऊपर इक्वेशन में कितनी निकाली हुई है, ध्यान से देखिए, एफ डैश एक्स की वैल्यू निकाली हुई है मैंने x upon root x square plus one upon root x square plus one. So देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको मान लीजिए equation one, in equation one, in equation one replace, यहाँ पर भी रिप्लेस करेंगे किसको, रिप्लेस एक्स बाई किससे, g dash of h dash of x, इससे, ताकि हमारा ये इक्वेशन आ जाए। तो देखिए f dash as it is, x की जगह में क्या लिख लीजिए, g dash of h dash of x, this equal to, इसकी वैल्यू कितनी आई बताइए, इसकी वैल्यू आई है माइनस टू, ऊपर देखिए सॉल्व किया है ना मैंने, तो इसकी वैल्यू आई है माइनस टू, तो एफ डैश इतना निकाला इक्वल टू, देखिए एक्स की जगह में हमको क्या लिखना है, g dash of h dash of x, और जिसकी वैल्यू कितनी है माइनस टू, तो सिंपल माइनस टू ही रख लीजिए सीधे, तो minus two upon root minus two का स्क्वायर फोर प्लस वन, तो ये हो जाएगा आपका माइनस टू अपॉन फाइव। देखिए अगर sorry minus two upon root five, so हमें यहाँ पर निकालना था क्वेश्चन में f dash of h dash of g dash x, तो हमारा आंसर आया टू बाई रूट फाइव। और अगर हमें निकालना होता f dash of g dash of h dash x, तो हमारा आंसर आता माइनस टू बाई फाइव। तो देखिए इस क्वेश्चन में मैंने आपको तीन क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, जिसमें कि दो क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर सॉल्व कराए हैं और एक क्वेश्चन आपको गलती से होमवर्क मिल गया है, जिसमें कि क्वेश्चन सेम है, आपको एक क्वेश्चन नहीं बोलेंगे, आपको दो क्वेश्चन होमवर्क मिल गया है। जस्ट आपको जी एक्स की वैल्यू आपको डिफरेंट हो गई है, जी एक्स की वैल्यू होगी आपकी x plus one upon x square plus one. हमारी जी एक्स की नई वैल्यू ये हो गई है और हमें दो चीज़ निकालना है। पहली चीज़ हमें निकालना है f dash of h dash of g dash x, पहली चीज़ हमें ये निकालना है, और दूसरी चीज़ हमें निकालना है f dash of g dash of h dash x. जो भी मैंने ये दो चीज़ निकाले, यही दो चीज़ आपको नई वैल्यू ऑफ जी एक्स के साथ आपको भी निकालनी है और ऑप्शन जो आएगा वो मुझे बताइएगा, ठीक है। आप कमेंट करेंगे, अगर आपका कमेंट सही होगा तो मैं उसको पिन कर दूंगा।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एक नए कॉन्सेप्ट की वीडियो थी, मेरे को भी काफ़ी मज़ा आया इस क्वेश्चन को करते हुए। और सबसे शॉकिंग बात तो ये रही कि जब मैंने बदले हुए जी एक्स के साथ अपने क्वेश्चन को प्रोसीड किया तब भी मेरा आंसर ओरिजिनल आंसर ही आया, यानी कि हमारा ऑप्शन सेटिस्फाई कर गया। बट अच्छी बात ये हुई कि इस क्वेश्चन के दौरान आपको दो होमवर्क भी मिल गए, यानी कि दो अच्छे क्वेश्चन आपको होमवर्क के रूप में भी मिल गए हैं। सो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आप और भी ज़्यादा MCQs चाहते हैं CBSE term first के रिगार्डिंग तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहाँ मैंने ढेरों MCQ आपको उस प्लेलिस्ट में करवाए हुए हैं। एक वीडियो में एक MCQ, ताकि वीडियो भी ज़्यादा लेंथी ना हो और आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाए। आप चाहें तो प्लेलिस्ट में क्लिक करके जितने भी MCQ हैं Class 12th के लिए, टर्म फर्स्ट के लिए स्पेशली, वो MCQ आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, या किसी कॉन्सेप्ट के रिगार्डिंग या किसी MCQ को हम सॉल्व करेंगे। तब तक आप अपनी पढ़ाई कीजिएगा और अपने क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट को बनाइए रखिएगा। प्रैक्टिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि थ्योरी। जितना प्रैक्टिस करेंगे MCQ में उतना ज़्यादा फायदे में आप रहेंगे। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। Thank you.